polyhouse क्यों फेल हो रहे हैं, polyhouse फटे क्यों हैं, polyhouse खाली कैसे पड़े हैं, किसान भाई polyhouse net house को क्यों मैनेज नहीं कर पा रहे हैं, polyhouse घाटे का कारण कैसे बन रहा है। दोस्तों अगर यही आप जानना चाहते हैं और polyhouse कितना प्रॉफिटेबल है, अगर आप ये सब जानना चाहते हैं तो ये वीडियो अंत तक देखिए। मैं आपका agri agro knowledge partner Mohammad Habib Qadir, director R N agri agro solutions private limited. तो दोस्तों शुरू करते हैं हम वीडियो polyhouse के जो घाटे हैं उनमें। देखिए दोस्तों उसमें बहुत सारे कारण हैं, किसान क्यों उसमें सक्सेस नहीं हो रहे हैं। देखिए polyhouse में क्या है, बहुत सारे किसान बहुत ज़्यादा सक्सेस हैं, टॉप लेवल पे हैं, जो 40 लाख रुपए साल तक कमा रहे हैं, कुछ किसान 20 लाख रुपए साल तक कमा रहे हैं, कुछ किसान उसमें 10 लाख रुपए तक कमा रहे हैं पर साल एक एकड़ polyhouse से, और कुछ किसान ऐसे हैं जो उसमें घाटा दे रहे हैं। तो दोस्तों polyhouse के घाटे के कारण कुछ हैं जो आज मैं आपको बता देता हूं। अगर आप है ना इन सारे कारणों पे गौर करेंगे तो आपका polyhouse घाटा नहीं देगा, आपको polyhouse फ़ायदा देगा और बहुत बम्पर वाला फ़ायदा आपको देने वाला है। देखिए सबसे पहले आपको polyhouse के मैनेजमेंट को समझना चाहिए। polyhouse जो है वो ऑफ सीजन के क्रॉप को सीजन से पहले लाने के लिए, यानी कि ऑफ सीजन जो क्रॉप हैं जो बाहर पैदा नहीं हो सकते वो polyhouse में आप ग्रो कर सकते हैं। तो पहले आपको इस गणित को समझना है कि कौन सा क्रॉप मार्केट में किस समय पर नहीं होगा, ठीक है। तो आपको उस हिसाब से क्रॉप का सिलेक्टन, सिलेक्शन करना है। उसी क्रॉप का सिलेक्शन कीजिए, उसी क्रॉप को सिलेक्ट कीजिए जो उस समय मार्केट में नहीं होगी। अगर जैसे मान लीजिए आपने गर्मियों में मई अप्रैल में खीरे का सिलेक्शन कर लिया तो आ, मई अप्रैल में तो मार्केट का भी खीरा आ जाए तो, तो आपका मार्केट का खीरा बहुत डाउन रहेगा, तो आपका जो polyhouse का खीरा है उसका प्राइस भी बहुत डाउन रहेगा। तो आपको क्या करना है कि आपका जो खीरा है वो अगस्त सितंबर में आए, तो अगस्त सितंबर में आपको खीरे का प्राइस बहुत अच्छा लगेगा, है ना। तो ऐसे ही आपको कैप्सिकम को चूज़ करना है। आपका कैप्सिकम जो आना चाहिए, जैसे कलर कैप्सिकम पे आप काम कर रहे हैं तो कलर कैप्सिकम आपका गर्मियों में मार्च अप्रैल मई जून तक चलना चाहिए, तो आपको कैप्सिकम में बहुत प्रॉफिट होने वाला है। तो आपको क्या करना है दोस्तों कि ध्यान रखना है क्रॉप का, ये सबसे पहला आपका कारण है जिसकी वजह से किसान घाटे में चला जाता है। दूसरा जो कारण है दोस्तों वो है मिस मैनेजमेंट, यानी कि गलत तरीके से आप polyhouse का मैनेजमेंट करते हैं। देखिए polyhouse एक फैक्ट्री की तरह है, आपको उसको फैक्ट्री की तरह प्रॉपर मैनेज करना है। जैसे कि मान लीजिए आपने उसको बिल्कुल चुस्त दुरुस्त यानी कि ठीक ठाक रखना है, polyhouse कहीं से फटा नहीं होना चाहिए, उसके ड्रिप इरिगेशंस वगैरह, फॉगिंग सिस्टम वगैरह चलना चाहिए, उसकी नियमित रूप से सफाई करते रहनी चाहिए। अगर कहीं से डैमेज हो जा रहा है आंधी तूफान में तो उसको तुरंत तत्काल में रिपेयर कराना चाहिए।
और दोस्तों जो polyhouse में तीसरा जो सबसे बड़ा कारण है वो है सीड्स, यानी कि बीजों का गलत चुनाव। आप बीजों का गलत चुनाव कर लेते हैं, आपको polyhouse में जो बीज लगते हैं वही वाले बीज सेल्फ पॉलिनेटेड सीड्स का बीजों का इस्तेमाल करना चाहिए। ये तीसरा सबसे बड़ा कारण है। आप बाहर जो ओपन में जो सीड्स लगते हैं उन सीड्स को polyhouse में ग्रो करते हैं, ये आपका नुकसान हो जाता है क्योंकि polyhouse में सेल्फ पॉलिनेटेड सीड चाहिए तो आपका जो प्रोडक्शन आपको मिलना चाहिए वो पूरा प्रोडक्शन आपको अच्छी तरीके से नहीं मिल पाता है। अब दोस्तों चौथा जो सबसे बड़ा कारण है उसमें है कि आप है ना देखिए polyhouse को खाली छोड़ देते हैं एक लंबे समय तक खाली। polyhouse को खाली नहीं छोड़ना चाहिए, मिनिमम बस गर्मियों में एक जुताई करा के आपको छोड़ सकते हैं मैक्सिमम दस दिन या पंद्रह दिन। आपने polyhouse की जुताई की और 10 या 15 दिन polyhouse को छोड़ सकते हैं, इससे ज़्यादा आपको खाली नहीं छोड़ना चाहिए क्योंकि polyhouse में नियमित रूप से आप किसी भी मौसम में कोई सी भी क्रॉप ले सकते हैं। तो आपको ये मैनेजमेंट बनाने के लिए क्या है, नर्सरी तैयार रखनी चाहिए। जैसे मान लीजिए आपने इस समय कोई भी क्रॉप ले ली तो एक क्रॉप 90 डेज़ की होती है, थ्री मंथ्स या कोई 100 डेज़ से मैक्सिमम क्रॉप होती है, या अगर कैप्सिकम में आप जाते हैं तो वो आपकी एट्थ मंथ और नाइन्थ मंथ की क्रॉप होती है। तो जब लास्ट के 40 डेज बचते हैं तो उस समय आपको अपनी नर्सरी तैयार करके रखनी चाहिए। एक क्रॉप आपका निकल रहा है तो दूसरा क्रॉप आपका तुरंत लग रहा है। अगर आप इस तरीके से polyhouse में खेती करते हैं तो polyhouse एक बहुत ही प्रॉफिटेबल है। polyhouse में मौसम का कोई असर नहीं होता है, polyhouse में आंधी तूफान आते हैं उनका कोई असर नहीं होता है, polyhouse में बीमारियां भी बहुत कम आती हैं, polyhouse में किसी भी मौसम की सब्जी आप उगा सकते हैं। तो polyhouse दोस्तों बहुत अच्छी। साथ में ही दोस्तों गवर्नमेंट ने polyhouse पे 50% तक की सब्सिडीज़ किसानों के लिए रखी हुई है। नेशनल हॉर्टिकल्चर बोर्ड आपको इसके लिए 50% तक की सब्सिडी उपलब्ध कराता है। अगर आप polyhouse लगवाना चाहते हैं तो संपर्क कीजिए R N agri agro solutions private limited से, नंबर डिस्क्रिप्शन में चल रहा है। और अगर आप polyhouse के संबंध में ज़्यादा जानकारी चाहते हैं तो इस नंबर पे कॉल भी कर सकते हैं। तो दोस्तों आपको polyhouse लगाना है, सब्सिडी के बारे में जानकारी लेनी है तो आप R N agri agro solutions private limited को कॉल कर सकते हैं। तो किसान भाइयों, कैसा वीडियो लगा या आपको किसी अन्य टॉपिक पे वीडियो बनवाना है या जानकारी चाहिए तो मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइए। दोस्तों लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना ना भूलें, क्योंकि मैं आपके लिए ऐसे ही अच्छे अच्छे वीडियो लाता रहता हूँ, जानकारी भरे वीडियो लाता रहता हूँ। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद, जय भारत।